हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं सात ऐसी कंपनियाँ जो बहुत ही बड़े बड़े ग्रुप से जुड़ी हुई है, जैसे Reliance group, Tata group and इसी के साथ साथ आईसीआईसीआई ग्रुप। तो ये सातों की सातों कंपनियों का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आ चुका है। आप लोगों के लिए मैं यहाँ पर टाइम स्टैम्प दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पर आप लोग जाके कोई एक स्पेसिफिक कंपनी का रिजल्ट देखना चाहते हो तो आप लोग देख सकते हो। और कंपनी की तरफ से जो Dividend का अनाउंसमेंट आया होगा तो वो भी आप लोगों को मैं बता दूंगा, ठीक है। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। शुरुआत करते हैं टाटा मेटालिक्स से। टाटा मेटालिक्स की बात करें तो इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट से वो लैक्स के अंदर बताई गई है और सारी की सारी यहाँ पर रिजल्ट को क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर डिस्कस करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिलता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर seventy nine thousand two hundred forty three lakh rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम है वो कम हुई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर कंपनी का मेजोरिटी एक्सपेंस यहाँ पर जाता हुआ नजर आ जाता है। बाकी टोटल एक्सपेंस की बात करें तो seventy eight thousand eighteen lakh rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है, कम हुई है, वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी कम होते हुए नजर आ जाते हैं। ये चीज़ यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से चल रही है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी का यहाँ पर नेट प्रॉफिट इस क्वार्टर के अंदर 948 लाख रुपीस का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के प्रॉफिट में लगातार गिरावट आती हुई नजर आ जाती है और कंपनी का रिजल्ट इस बार तो बहुत ही ज़्यादा खराब आया है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस की बात करें, earning per share three point zero one rupees पर पहुंच चुका है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले तेज़ी से कम होता हुआ नजर आ जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। बाकी यार इस कंपनी का रिजल्ट यहाँ पर आप लोग देखने जाओ तो यार बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर ख़राब आता हुआ नजर आ जाता है। इसका इम्पैक्ट कंपनी के शेयर के ऊपर भी ज़रूर से पड़ेगा। कंपनी के यहाँ पर से शेयर्स में खरीदारी और बिकवाली करने के मौके की बात करें तो यार खरीदारी करने का लेवल एक सात सौ रुपये पर है और छः सौ चालीस रुपये पर है। दोनों ही लेवल्स के ऊपर कंपनी का शेयर सपोर्ट ले सकता है। बाकी बिकवाली करना चाहते हो तो बिकवाली करने के लिए यहाँ पर से नौ सौ तेरह रुपये का लेवल, एक हज़ार रुपये का लेवल और मीडियम टर्म के लिए तेरह सौ साठ रुपये का लेवल है, जहाँ पर बिकवाली करके चल सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में।
अगली कंपनी आ जाती है टाटा की, यहाँ पर से कंपनी है Tata Investment Corporation. कंपनी का स्टैंडअलोन रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स है वो करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है, ठीक है। कंपनी की यहाँ पर से इनकम की बात करें तो dividend income and interest on income से ही कंपनी का ज़्यादातर रेवेन्यू आता है। बाकी अदर इनकम को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है 24.74 करोड़ रुपए का, जो क्वार्टर इन क्वार्टर बेस के ऊपर तो बहुत ही बड़ा डाउनफॉल है इनकम के अंदर। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले भी कंपनी की इनकम में बहुत ही बड़ा डाउनफॉल देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी की यहाँ पर से टोटल एक्सपेंस की बात करें तो कंपनी का कुछ खास एक्सपेंस नहीं है, मात्र 6.25 करोड़ रुपए का कंपनी का एक्सपेंस है और वो भी यहाँ पर से इस कंपनी के एम्प्लॉय के फीस के अंदर ज़्यादातर एक्सपेंस जाता है, ठीक है। बाकी इस कंपनी के टोटल एक्सपेंस यहाँ पर तेज़ी से कम होते हुए नजर आ जाता है, पर कंपनी की इनकम उससे भी ज़्यादा तेज़ी से कम हुई है, ठीक है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो यार net profit tax and expense item काटने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिल जाता है 14.85 करोड़ रुपीस का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले तेज़ी से कम होता हुआ नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस की बात करें अर्निंग पर शेयर की, तो यार 2.94 रुपीज़ का इस कंपनी का ईपीएस देखने को मिलता है, जो भी यहाँ पर क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले तेज़ी से कम होता हुआ नजर आ जाता है। बाकी यार कंपनी की तरफ से कोई भी प्रकार का Dividend का अनाउंसमेंट नहीं है, तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। कंपनी के शेयर में यहाँ पर से इन्वेस्टमेंट करने की बात करें तो यार देखो कुछ यहाँ पर से लेवल्स है जहाँ पर इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने के मौके हैं। एक सबसे पहला लेवल देखने को मिलता है उन्नीस सौ पैंतीस रुपये का लेवल, सत्रह सौ पैंतीस रुपये का लेवल, पंद्रह सौ पचास रुपये का लेवल और बारह सौ नब्बे रुपये का लेवल। ये सभी लेवल्स के ऊपर खरीदारी कर सकते हो। बिकवाली करना है तो भाई चौबीस सौ अस्सी रुपये का लेवल है और अट्ठाईस सौ सत्तर पंचा अट्ठाईस सौ सत्तर रुपये के आसपास के लेवल्स के ऊपर इस कंपनी के अंदर बिकवाली करके चल सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर, जो आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। अगली कंपनी आ जाती है Network18। Network18 की बात करें, Reliance Group की ये कंपनी है। कंपनी का यहाँ पर से आप लोगों के सामने रिजल्ट प्रेजेंटेड है, सारी अमाउंट से वो लैक्स के अंदर बताई गई है। स्टैंडर्ड रिजल्ट है, क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को देखेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है, ठीक है। कंपनी की यहाँ पर से इनकम की बात करें तो यार इस कंपनी का यहाँ पर से value of sales and services से and goods goods and service tax and वो सारी चीज़ों को मिलाकर कंपनी का टोटल रेवेन्यू एंड इनकम यहाँ पर देखने को मिलता है Five thousand three hundred sixty six lakh rupees का, जो यहाँ पर से तेज़ी से इस कंपनी का जो इनकम है वो यहाँ पर आप लोग देखने जाओ तो तेज़ी से यहाँ पर इनकम में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी का रिजल्ट थोड़ा सा इंप्रूव होता हुआ देखने को मिल जाता है, ठीक है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो यहाँ पर ऑपरेशनल कॉस्ट इस कंपनी का सबसे बड़ा एक्सपेंस है एंड एम्प्लॉय की कॉस्ट एंड फाइनेंस कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिल जाता है ten thousand one hundred fifty eight lakh rupees का। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है उसी उसी तेज़ी से या उसके दुगने तेज़ी से कंपनी के एक्सपेंस बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें या लॉस की बात करें तो इस क्वार्टर के अंदर कंपनी ने यहाँ पर से four thousand seven hundred ninety two lakh rupees का कंपनी ने लॉस जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंटिन्यूस इस कंपनी के लॉसेस है वो बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी का यहाँ पर से E P S earning per share आप लोग देखने जाओगे तो ई पी एस इस कंपनी का यहाँ पर देखने को मिलता है minus zero point four six rupees का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर इस कंपनी के लॉसेस है वो यहाँ पर लगातार बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं, जो एक बहुत ही बड़ा चिंता का विषय है, ठीक है। बाकी कंपनी की तरफ से कोई भी प्रकार का Dividend का अनाउंसमेंट नहीं है। कंपनी के शेयर में खरीदारी और बिकवाली करने के मौके की बात करें तो भाई खरीदारी करने के तो बहुत सारे लेवल्स हैं, पर मेरा रिकमेंडेशन इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने का बिल्कुल भी नहीं रहेगा। बिकवाली करना चाहते हो तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल है, नाइन्टी थ्री रुपीज़ का लेवल है और one hundred fifteen rupees fourteen rupees का लेवल है, जहाँ पर इस कंपनी के शेयर में बिकवाली करके चल सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। अगली कंपनी आ जाती है TV18 Broadcast. इस कंपनी का स्टैंडअलोन रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, सारी अमाउंट से वो लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिलता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो यार इस कंपनी का वैल्यू एंड सर्विसेज से इस कंपनी का ज़्यादातर इनकम जनरेट होता है and goods and service tax को मिलाकर एंड ये सारी चीज़ों को अदर इनकम को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है thirty five thousand seven hundred ninety ninety four lakh rupees का। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बहुत ही अच्छी बात है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के ऑपरेशनल कॉस्ट, मार्केटिंग एंड अलग अलग एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर देखने को मिल जाता है thirty three thousand eight hundred two lakh rupees का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के जो नेट एक्सपेंस है वो यहाँ पर थोड़े से बढ़े हैं। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले भी कंपनी के एक्सपेंस बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंसल आइटम काटने के बाद कंपनी का यहाँ पर से नेट प्रॉफिट देखने को मिल जाता है three thousand one hundred सिक्सटी टू लाख रुपीज़ का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक अच्छा जंप है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी का नेट प्रॉफिट बहुत ही ज़्यादा कम हो चुका है। बाकी इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर की बात करें, ईपीएस यहाँ पर से देखने को मिल जाता है इस क्वार्टर का ज़ीरो पॉइंट वन एट रुपीज़ का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर इंप्रूव हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले डाउनफॉल आता हुआ नजर आ जाता है। कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो आप लोग देखने जाओगे तो पता चलेगा कि यार कंपनी के ऊपर कुछ खास बड़ा कर्जा नहीं है, और थोड़ा बहुत तो थोड़ा बहुत इस कंपनी के ऊपर कर्जा ज़रूर से है, ठीक है। बाकी इस कंपनी का यहाँ पर से आप लोग देखने जाओ TV18 Broadcast, ये जो यहाँ पर कंपनी के अंदर बहुत सारे खरीदारी और बिकवाली करने के लेवल्स हैं, ये, ये सभी लेवल्स के ऊपर आप लोग खरीदारी या बिकवाली कर सकते हो। मेरी तरफ से तो भाई यहाँ पर कुछ स्ट्रॉन्ग यहाँ पर सपोर्ट जोन की बात करें, देखते हो यार बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है पैंतीस रुपये का, उसके बाद सत्ताईस रुपये चालीस पैसे, बीस रुपये अस्सी पैसे, बारह रुपये के आसपास, ये सभी लेवल्स के ऊपर इस कंपनी के अंदर खरीदारी कर सकते हो। बाकी इस कंपनी के अंदर बिकवाली करना चाहते हो तो फोर्टी टू रुपीज़ का लेवल है, और फिफ्टी फाइव रुपीज़ का लेवल है, इसके साथ साथ फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का लेवल एंड एटी रुपीज़ का लेवल है, जहाँ पर इस कंपनी के शेयर में बिकवाली करके चल सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। अगली कंपनी आ जाती है ICICI Group से, ICICI Lombard general insurance company limited. Company की अमाउंट्स की बात करें, सारी अमाउंट से वो लैक्स के अंदर बताई गई है। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की यहाँ पर से इनकम की बात करें तो यार अलग अलग सेगमेंट से कंपनी का रेवेन्यू आता है। यहाँ पर gross premium income, net premium income and अलग अलग बहुत सारी इनकम को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम देखने को मिलता है four lakh thirty six thousand two lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम कम हुई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक अच्छा जंप है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से अलग अलग एक्सपेंस को मिलाकर, मतलब claim paid expense, commission expense and वो सारी चीज़ों को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिलता है four lakh eight thousand five hundred fifty one lakh rupees का क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर। और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी का यहाँ पर से नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है thirty five thousand two hundred fifty three lakh rupees का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बहुत ही बड़ा डाउनफॉल है कंपनी के नेट प्रॉफिट के अंदर। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी ने यहाँ पर से इस क्वार्टर के अंदर four point five rupees per share का Dividend अनाउंसमेंट किया है, जो ऑलरेडी यहाँ पर से कंपनी ने पे कर दिया है आप लोगों को, ठीक है। तो आप लोग अपने बैंक बैलेंस के अंदर देख लेना, ये कंपनी ने Dividend ऑलरेडी यहाँ पर से पे कर दिया है, ठीक है। तो ओवरऑल इस कंपनी का यहाँ पर से अर्निंग पर शेयर भी आप लोग देखने जाओ ईपीएस है, तो वो यहाँ पर देखने को मिलता है सेवन पॉइंट एटीन रुपीज़ का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर डाउन हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। बाकी इस कंपनी का यहाँ पर से इनकम है, यहाँ प्रॉफिट है, वो यहाँ पर से एवरेज है, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम, इस प्रकार से कंपनी ने रिजल्ट प्रेजेंट किया है। कंपनी के अंदर खरीदारी और बिकवाली करने की बात करें तो यार बारह सौ रुपये का लेवल और ग्यारह सौ ग्यारह रुपये का लेवल है जहाँ पर खरीदारी करने के मौके हैं। बिकवाली करना चाहते हो तो यार तेरह सौ साठ रुपये का लेवल, चौदह सौ सोलह रुपये का लेवल और सोलह सौ रुपये का लेवल है जहाँ पर बिकवाली करके चल सकते हो। बाकी मैं पर्सनली यार इस सेगमेंट से, ये पूरी इंडस्ट्री से थोड़ा दूर रहना ज़्यादा पसंद करता हूँ। बाकी आप लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड वाले सेक्टर के अंदर तो ज़रूर से इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हो, ठीक है। अगली कंपनी आ जाती है ICICI Prudential life insurance company. Company का रिजल्ट आप लोगों के सामने है। लैक्स के अंदर सारी अमाउंट्स बताई गई है, स्टैंडअलोन रिजल्ट है। क्वार्टर इन क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है, ठीक है। कंपनी के यहाँ पर से इनकम की बात करें तो यार ग्रॉस प्रीमियम इनकम एंड अलग अलग इनकम को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है seventeen lakh thirty sorry fifty three thousand five hundred thirteen lakh rupees का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम है वो कम हुई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम के अंदर एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के अलग अलग यहाँ पर कमीशन एंड अलग अलग एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिल जाता है one lakh forty three thousand five hundred eighty seven lakh rupees का। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है, कम हुई है, उस प्रकार से यहाँ पर कंपनी के एक्सपेंस भी कम होते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से टोटल यहाँ पर एक्सपेंस आप लोग देखने जाओ तो यार वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है seventeen lakh one hundred sorry seventeen lakh one thousand thirty nine lakh rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। जिस प्रकार से कंपनी के एक्सपेंस कम हुए हैं, जो एक अच्छी बात है। मेरे को यहाँ पर से लग रहा था कि भाई कंपनी के रिजल्ट कुछ ज़्यादा खास अच्छे नहीं आने वाले हैं, ठीक है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से रिजल्ट की बात करें, नेट प्रॉफिट के मामले में कंपनी ने यहाँ पर से बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया है। Twenty two thousand sixty three lakh rupees का कंपनी नेट प्रॉफिट जनरेट करती हुई नजर आई, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर तो बढ़ोतरी होता हुआ नजर आ जाता है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट के अंदर गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। कंपनी की तरफ से कोई भी प्रकार का Dividend का अनाउंसमेंट नहीं है। बाकी इस कंपनी का यहाँ पर से ओवरऑल आप लोग रिजल्ट देखने जाओ तो यार एक डिसेंट रिजल्ट है मेरे हिसाब से। तो भाई एक ख़राब रिजल्ट यहाँ पर ICICI Lombard ने यहाँ पर sorry ICICI Prudential life insurance इस कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है, ठीक है। बाकी इस कंपनी के शेयर में यहाँ पर खरीदारी और बिकवाली करने के मौके की बात करें तो यार कुछ लेवल्स है, चार चार सौ चालीस रुपये का लेवल।
इसके साथ साथ चार सौ रुपये का लेवल और तीन सौ पचास रुपये का लेवल है, जहाँ पर खरीदारी करने के मौके है। बिकवाली करना चाहते हो तो करंट लेवल के ऊपर बिकवाली कर सकते हो। पाँच सौ तेईस रुपये का लेवल, छः सौ रुपये का लेवल और सात सौ सत्रह रुपये का लेवल है जहाँ पर बिकवाली करने के मौके है, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर से ध्यान में रखना। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं लास्ट कंपनी के बारे में। अगली कंपनी आ जाती है Shalby. Shalby की बात करें तो हॉस्पिटल सेगमेंट के अंदर कंपनी कामकाज करती है। कंपनी यहाँ पर से स्टैंडर्ड रिजल्ट प्रेजेंट कर दिया है। सारी अमाउंट से वो मिलियंस में है और one million is equals to ten lakh rupees होता है, ठीक है। कंपनी का यहाँ पर से क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे और ये है इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है, ठीक है। कंपनी की यहाँ पर इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का total income one thousand seven hundred ninety seven point seventy two million rupees का कंपनी का टोटल यहाँ पर से इनकम देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम है वो बढ़ी है, बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में थोड़ी सी गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो अलग अलग ऑपरेशनल एक्सपेंसेस एंड वो सारी चीज़ों को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिलता है one thousand five hundred twelve point one four million rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद कंपनी का one hundred ninety one point ninety five million rupees का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है। जिस प्रकार से कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है, जो एक अच्छी बात है, एक रिवाइवल का साइन है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। कंपनी का EPS one point seven nine rupees पर ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर तो बढ़ा है, बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कम होता हुआ नजर आ जाता है। ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट यहाँ पर डिसेंट है, ना बहुत अच्छा ना बहुत ख़राब। बाकी इस कंपनी के अंदर खरीदारी और बिकवाली करने की बात करें तो भाई यहाँ पर एक सौ पंचावन रुपये का लेवल है जहाँ पर खरीदारी करने के मौके है। बाकी एक सौ तीस रुपये, एक सौ सोलह रुपये और नाइन्टी सिक्स रुपीज़ है जहाँ पर इस कंपनी के अंदर खरीदारी कर सकते हो। बिकवाली करना चाहते हो तो वन हंड्रेड सेवेंटी सेवन रुपीज़ का लेवल और दो सौ दस रुपये का लेवल है जहाँ पर बिकवाली करके चल सकते हो, ठीक है। तो ये थी सात कंपनी जो आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। तो बस आज के लिए इतना ही। Good bye of good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.